कोर्षन नंबर 45 क्या करण है कि PQRS एक आयत है जीए विकर्ण PR दोनो कोन P और R को समदिवाज़ित करते हैं तो सिद्र केजिए कि PQRS एक वर्ग है और विकर्ण QS दोनो कोन Q और S को समदिवाज़ित करता है छलिए देखें, मैं यहाँ पर एक आयत बना लेता हूं, ठीक है, एक आयत है, एक आयत है, नहीं आधी है, अच्छा है, इसका पी आर देखिए, पी आर कौन होगा, विकरंड पीilla हो जागा, यह नहीं होगा PR यह angle P और R को सम्दिवाइच करते है याा cod इस कोड के पराबर और यह वाला cod इस कोड के पराबर है या नहीं सकते हैं कि विकर्ण विकर्ण P R angle P तथा angle R का सम्दिभाजक है सम्दिभाजक है तो सिद्ध करना है तो सिद्ध करना है क्या सिद्ध करना है एक नमबर में कि P Q R S एक वर्ग है एक वर्ग है और दूसरे में क्या सिद्ध करना है कि Q S एंगल Q तथा S का एंगल S का समधी भाजक है तो पहले एक वाला सिद्ध कर लेते पहला वाला फिर हम लों फिगर में जब छेड़ चाड़ करेंगे पहले पहले पहला नमबर वाला सिद्ध करने तो उसके बाद देखा जाएगा चलिए अब इसका प्रमान देखिए ठीक है अब देखो अच्छा दिया है कि पी आर एंगल पी तथा एंगल आर का समधी भाजक है अच्छा समधी भाजक है तो मैं यह लिख सकता हूँ कि एंगल क्यू पी आर बराबर में एंगल एस पी आर और एंगल क्यू आर पी बराबर में एंगल एस आर पी हो जागा ना यहां कोड इसके बराबर और यहां कोड इसके बराबर यहां पे एंगल क्यू पी आर जो हो कोंड के बराबर भी हो जाएगा एकांतर अंतर कोंड से बराबर हो जाएगा हो जाएगा ना यानि कहने का मत्तब जब यह कोंड इस कोंड के बराबर हो गया और यह वाला कोंड इस कोंड के बराबर है तो यह आपस में बराबर हो जाएगा उसी परकार यह भी आपस में बराबर हो जाएगा यानि angle इसलिए आनि सकता है कि angle spr बराबर में angle serp और दूसरा हो जाएगा angle qpr बराबर में एंговुаков कि यह वाला कोण इसके बराबर और यह वाला कोण इसके बराबर यहां कोंक स्कारчи जाली सकते हैं कि समान कोणों के तिर्भूज के अंदर समान कोणों के सम्मुक भुजाएं बराबर होती है, सम्मुक भुजाएं हैं, इसलिए बराबर होगी है न जी, चलिए, तो यहां भुजा इस भुजा के बराबर हो, यहां भुजा इस भुजा के बराबर हो, और चुकि PQRS एक आयत है, एक आयत भी दिया है, तो आमने सामने की बुजा बराबर होगी, PQ बराबर में RS और QR बराबर में PS तो यह आमने सामने के बुजा बराबर और सम्मुक बुजा यह इसके बराबर यह इसके बराबर यह इसके बराबर इसलिए यह चारों बुजा आपस में बराबर हो जाएंगे यहां पे P.Q.B.B.B.B.B.B.B.B.B.B.B.R.S.B.B.B.B.B.B.S. चारों बुज़ा अपस में बराबर होंगए इसलिए P.Q.R.S. एक वर्ग है, एक वर्ग हैं तुकि आयत था, आयत की परत्याक बुज़ा बराबर होगए, इसलिए वह वर्ग हो गया, समझ गया, चलिए, दूसरे नंबर में क्या करा है, कि हमें यह QS, यह भी दिखाना कि सम्दिभाजक होगा, चलिए QS की बात करते हैं, एंगल Q और R का सम्दिभाजक होगा, यह हमें दिखाना है, तो जब भाईया यह वर्ग हो गया, तो यहा गुजा इस बराबर हो जाएगी, ना, तो यहां से हम दूसरे वाले के लिए देखिया, PQ बराबर में PS हो जागा ना, PQ बराबर में PS, क्योंकि PQ RS एक वर्ग है, इसलिए, तो वर्ग है इसलिए बराबर हो जागा, यानि कि एंगल PQS बराबर में, एंगल PSQ, यहां कोण, इस कोण के बराबर हो जाएगा, ठीक है, फिर यहाँ पे देखो, QR जो होगा, RS के बराबर है, क्योंकि वर्ग है, तो इसके लिए यहाँ पे, यहाँ कोड जो होगा, इस कोड के बराबर हो जाएगा, यानि कि एंगल RQS बराबर में, एंगल RSQ, यह क्यों हो रहें यह दोनों, समान के सम्मुख कोड सम्मुख कोड समान भुजाओं के सम्मुख कोड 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 स एंगल pété q s बराबर में ऐंगल r e s q हैंतर अंतर प् dots ऑपस के बराबर हो जाएंगा उसी प्रकार यह भी यह बराबर हो जाएगा यानि कि इसलिए एंगल PQS बराबर में एंगल RQS और एंगल PSR PSQ बराबर में एंगल RSQ हो जाएगा तो इसलिए हाँ कह सकते हैं आता है आता है क्यूएस जो है ना क्यूएस एंगल Q तथा एंगल S का एंगल Q तथा एंगल S का समधी भाजक है समधी भाजक है हमने साबित करके दिखा दिया चलते आप नेक्स कोशन की तरफ 46